देखो, अभी सबको ये आइडिया तो है कि LOQ यूनिट्स कुछ कुछ फॉल्टी निकल रही हैं, ऑल दो परसेंटेज काफ़ी लो है, लेकिन 100 यूनिट्स में से एक दो या फिर उससे भी कम, एग्जैक्ट नंबर किसी को नहीं पता। बट प्रॉब्लम तो है, इसीलिए लोग पब्लिक फोरम्स पे काफ़ी पोस्ट कर रहे हैं, काफ़ी क्रिटिसाइज कर रहे हैं इस लैपटॉप को। बट the fact is, जिन लोगों को प्रॉब्लम हो रही है ये लोग डिटेल में कुछ नहीं बताते। मेरे वीडियोस के नीचे भी आपको काफ़ी कमेंट्स मिल जाएंगे जो लोग बता रहे होंगे कि उनके LOQ यूनिट्स में प्रॉब्लम है। बट इन लोगों से मैंने बोला है कि इंस्टाग्राम पर आप मुझे डिटेल शेयर करो, डिटेल में बताओ कि कौन सा लैपटॉप लिया था, क्या प्रॉब्लम आई थी और सारी चीज़ें डिटेल में बताओ, तभी तो मैं समझ पाऊंगा कि हाँ एग्जैक्टली कितने नंबर ऑफ पीपल्स को प्रॉब्लम आ रही है। मगर एक दो लोगों को छोड़ के किसी ने रिस्पॉन्ड नहीं किया, किसी ने नहीं बताया। सो हम ये भी नहीं मान सकते कि हर कोई बंदा जो वीडियो के नीचे कमेंट कर रहा है उसको प्रॉब्लम आ ही रही है। बहुत से लोग दूसरों का सुन के ही नीचे क्रिटिसाइज करने में लगे हुए हैं। ज़्यादातर केसेस में एनालाइज करो, जब बात करो तो पता चलता है लोगों के पास किसी भी तरह का कोई लैपटॉप ही नहीं है। कोई बोलेगा उसके फ्रेंड को प्रॉब्लम आ रही है, कोई बोलेगा उसके रिलेटिव को प्रॉब्लम आ रही है। डायरेक्ट कोई बंदा जो बहुत कम मिलते हैं जिनको प्रॉब्लम आ रही है। जिन लोगों के पास एक्चुअली यूनिट है, जो लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, उनका बताना तो सही भी है, उनको बताना भी चाहिए, अलग अलग वीडियोज़ के नीचे कमेंट करना चाहिए, तभी जो है ज़्यादा पता चलेगा लोगों को, लोग भी अवेयर हो पाएंगे। और उन लोगों को प्लीज़ इससे बचना चाहिए जिन लोगों के पास कोई यूनिट नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है और वो जस्ट एक दूसरे का सुन के कि प्रॉब्लम आ रही है, इसमें प्रॉब्लम आ रही है और उसको जो है बहुत एग्जैजरेट कर रहे हैं, वो ठीक नहीं है। एक बात मैं इस लैपटॉप के बारे में आपको और बताना चाहता हूँ। देखिए, ये जो LOQ सीरीज़ है ये budget laptop, budget gaming laptop series है। तो ये जो है बहुत ज़्यादा अच्छी स्पेक्स इतने कम प्राइस रेंज में जो ऑफ़र कर रहे हैं और इनके अल्टरनेटिव से सस्ते प्राइस में जो ये ऑफ़र कर रहे हैं, तो डेफिनेटली इसके अंदर कुछ ना कुछ कॉस्ट कटिंग तो है। जैसे थर्मल सिस्टम का मैं आपको बताऊं तो इसका जो थर्मल सिस्टम है वो IdeaPad gaming and Legion के बीच में लाई करता है। लीजन के जितना तो अच्छा इसका थर्मल्स नहीं है, ये बात आपको माननी पड़ेगी। और इसके थर्मल्स नाइट्रो से भी फीके ही बैठेंगे, बट कुछ ट्यूनिंग इश्यूज भी हैं इसके सॉफ्टवेयर्स में। तो ट्यूनिंग इश्यूज तो फ्यूचर में फिक्स भी हो सकते हैं, कंपनी फिक्स भी कर रही है, जो लोग रिपोर्ट कर रहे हैं, जो लोग कंपनी से बोल रहे हैं, फीडबैक दे रहे हैं, तो उनके इश्यूज फिक्स भी हो रहे हैं। बट चेसी के अंदर और क्या क्या कॉस्ट कटिंग है, कौन कौन से कंपोनेंट्स चीपर यूज़ किए गए हैं या फिर किन कंपोनेंट्स को चूज़ किया गया है इसकी कॉस्ट को गिराने के लिए, ये अभी तक किसी को नहीं पता। बट ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही घटिया चीज़ें लगा दी गई हैं, क्योंकि जिन लोगों को प्रॉब्लम्स आ रही है उनकी परसेंटेज काफ़ी लो है। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि ये जो LOQ सीरीज़ है इससे आप कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट मत कीजिए, आपको करना भी नहीं चाहिए। ये जो है जिस प्राइस रेंज में आपको लैपटॉप ऑफर कर रहे हैं तो इतना आपको समझना चाहिए कि ये लीजन जितना तो नहीं है और आइडिया पैड गेमिंग से थोड़ा बहुत ज़्यादा है। अगर आप इन लैपटॉप्स की लॉन्जेविटी को लेके, रिलायबिलिटी को लेके इतना सा भी डाउट में है तो आपको ये लैपटॉप नहीं परचेस करने चाहिए, आप कुछ और परचेस करिए, दूसरे यूनिट्स को परचेस कीजिए। मैं इस वीडियो में आपको अल्टरनेटिव्स देने वाला हूँ, बताने वाला हूँ जिनको आप चूज़ कर सकते हैं और खुश रह सकते हैं। जो यूनिट्स मैं आपको बताऊंगा वो एकदम परफेक्ट हैं और प्रॉब्लम तो देखिए किसी में भी आ सकती है, क्योंकि मुझसे बहुत सारे लोग LOQ के अल्टरनेटिव्स के बारे में भी पूछ रहे थे, तो इसीलिए मैंने ये वीडियो आपके लिए प्लान किया। मैंने कम्युनिटी पोस्ट में भी आप सबसे पूछा था तो आप लोगों ने कमेंट करके मुझे काफ़ी सारे सजेशंस दिए। तो जो भी सजेशंस आपने मुझे दिए LOQ के अल्टरनेटिव्स को लेकर के, वो सारे मैंने इस वीडियो में डाले हैं, जो भी अच्छे अच्छे ऑप्शंस हो सकते थे, तो आप लोगों के अनुसार ही ये वीडियो बन रहा है। वैसे भी ये वीडियो मैं अपने लिए थोड़ी ना बना रहा, अगर आपकी पसंद को सराखों पर नहीं रखा तो फिर क्या फ़ायदा इस वीडियो। देखिए LOQ सीरीज़ अगर मार्केट में है और भले ही ये most value for money laptop series है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपको यही बाय करना है। आप कुछ और ऑप्शंस को भी ट्राई कर सकते हैं, उनको भी आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि जब मार्केट में LOQ नहीं था तब भी लोग दूसरे लैपटॉप्स को परचेस कर रहे थे, जैसे कि nitro v बहुत परचेस कर रहे थे, टफ डैश परचेस कर रहे थे, विक्टस, नाइट्रो 5, ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रहे हैं। और अभी भी इन लैपटॉप्स के अंदर किसी तरह के कोई डेड इश्यूज हज़ार में, दो हज़ार में, इवन तीन हज़ार यूनिट्स में भी नहीं किसी ने रिपोर्ट करे हैं डेड इश्यूज। क्योंकि सोच कर देखिए, अगर आप लैपटॉप मान लो LOQ सीरीज़ का परचेज भी कर लेते हैं, उसके बाद आप डाउट में रहते हैं, आप फियर में रहते हैं कि कहीं आपका लैपटॉप ना ख़राब हो जाए, हर समय आपको यही परेशानी सताती रहती है, जैसे तैसे पैसे अरेंज करके आपने लैपटॉप परचेस किया है, तो फिर उससे भी क्या फ़ायदा है। तो डेफिनेटली आपको दूसरे यूनिट्स की तरफ जाना चाहिए अगर आप फियरफुल हैं, क्योंकि मन की शांति ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सुकून से काम करने के लिए। तो चलिए फटाफट LOQ के अल्टरनेटिव्स को डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से अच्छे-अच्छे लैपटॉप हैं जो आप प्लान कर सकते हो, परचेस कर सकते हो बिना किसी टेंशन के। तो लिस्ट में सबसे पहला लैपटॉप मैंने यहाँ पे रखा है 66,000 में, और ये जो है ASUS TUF Gaming F17 laptop है, 17 इंच का लैपटॉप है। इसकी क्या खासियतें हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए 17.3 इंच की इसके अंदर डिस्प्ले मिलेगी, फुल एच डी, 144 हर्ट्ज, ढाई सौ nits brightness, 45% N T S C display है। I five twelve five hundred H processor मिलेगा इसके अंदर, 12 कोर वाला, और इसके अंदर फोर पी कोर्स हैं, एट ई कोर्स हैं, आर टी एक्स 3050 है, फोर जी बी की वी रैम है इसकी, 95 वॉट इसकी टी जी पी है, and sixteen G B D D R four thirty two hundred mega hertz RAM है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की जेन थ्री एस एस डी है, नाइन्टी वाट आवर की बैटरी है, बैटरी बहुत बड़ी है, बैटरी बैकअप बहुत बढ़िया मिलेगा। अब कुछ लोग कहेंगे कि भाई LOQ के अंदर तो hundred percent S R G B display भी मिल जा रही है और उसके साथ साथ आपको जो ग्राफिक कार्ड मिल रहा है वो भी छः जी बी वी रैम वाला मिल रहा है, लेकिन आप ये भूल रहे हो कि उसके अंदर प्रॉब्लम, आप खुद ही बोलते हो कि प्रॉब्लम आ रही है, तो इसीलिए ये अल्टरनेटिव्स हैं। अगर आपको मन की शांति चाहिए तो आप इन यूनिट्स के साथ जा सकते हो जो मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। देखिए कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, इतना आप समझ के रखिए। दूसरा लैपटॉप मैंने जो सेलेक्ट किया है वो 68,000 रुपीज़ के अंदर सेलेक्ट किया है। इसकी स्पेक्स भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले ये जानिए, मॉडल है TUF A one five, TUF A one five. तो ये जो है अपना नया लॉन्च लैपटॉप है, 15.6 इंच, 144 हर्ट्ज, ढाई सौ nits and Ryzen seven seven four three five H S processor है, जो कि काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है, आठ कोर सोलह थ्रेड वाला। आर टी एक्स 3050 इसके अंदर मिलता है, फोर जी बी की वी रैम है, 75 वॉट इसकी टी जी पी है and sixteen G B D D R five fifty six hundred mega hertz वाली रैम है, जो कि एकदम बढ़िया लेटेस्ट रैम है, and five hundred twelve G B की एस एस डी है जेन फोर वाली, ये भी बढ़िया है एकदम, फोर्टी एट वाट आवर की बैटरी है। दूसरा अल्टरनेटिव ये है कि जो आप जो है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से परचेज कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। और एक स्पेशल अनाउंसमेंट है मेरे बरेली वाले व्यूअर्स के लिए, जो भी लोग मुझसे बरेली से जुड़े हुए हैं उनको मैं एक बढ़िया ऑफर दे रहा हूँ, एक बढ़िया सिस्टम मैंने तैयार किया है। वो क्या है? वेल, अगर आप बरेली से नहीं हैं तो आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं। देखिए, मैं एक व्हाट्सएप नंबर रिलीज़ कर रहा हूँ अपने बरेली वाले व्यूअर्स के लिए, बरेली वाले दोस्तों के लिए, जो लोग भी मेरे आ, मेरी पर्सनल एडवाइस पे कोई भी पीसी या लैपटॉप प्लान करना चाहते हैं, परचेस करना चाहते हैं, कुछ भी एक्सपर्ट एडवाइस चाहते हैं, तो आप मुझसे डायरेक्टली डिस्कस कर सकते हो इस व्हाट्सएप नंबर पर। मैं आपको ऑफलाइन स्टोर्स भी अच्छे अच्छे सजेस्ट कर दूंगा अगर आप बरेली में मुझसे कॉन्टैक्ट करेंगे, या फिर अगर आप ऑनलाइन भी परचेस करना चाहोगे तब भी आपको मेरे से हेल्प मिल जाएगी। बरेली के अंदर मेरे कनेक्शंस एंड मेरी एक्सपर्टीज का डायरेक्ट बेनिफिट आप सबको भी मिलेगा, जो लोग भी मेरे बरेली वाले मित्र हैं, अगर आप मेरे अकॉर्डिंग मेरी एडवाइस के थ्रू जाओगे। ज़्यादा इस बारे में मैं आपसे क्या कहूँ, बस इतना समझो आप बरेली में मेरे रहते हैं, आपको पीसी बिल्ड में, लैपटॉप प्लान करने में, परचेस करने में या किसी प्रॉब्लम में मेरे रहते हैं आपको दिक्कत नहीं आने वाली। और फिलहाल बरेली वालों के लिए ही ये तरीका है, और लोग प्लीज़ स्पैम ना करें। इस नंबर को जो है सही से आप यूटिलाइज़ करें आपकी ज़रूरत पे, इसे प्लीज़ स्पैम ना करें, अननेसेसरी सजेशंस के लिए, एडवाइस के लिए आप मैसेज ना करें। आपको बरेली वाले केस में ही, बरेली से अगर आप होंगे तभी आपको रिस्पॉन्ड किया जाएगा, अदरवाइज नहीं कर पाऊंगा मैं, क्योंकि बहुत रश हो जाता है। फिर अगेन जो लैपटॉप मैंने सेलेक्ट किया है ये है अड़सठ हज़ार चार सौ नब्बे रुपये में, और डेफिनेटली आप कार्ड्स वगैरह के ऑफर लगेंगे तो प्राइस और ज़्यादा नीचे आ जाएगा। ये है LOQ। मैं भले ही अल्टरनेटिव आपको सेलेक्ट सजेस्ट कर रहा हूँ, बट LOQ भी आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि LOQ ही अगर आपको लेना है तो फिर आप कौन सा ले सकते हैं। उनके लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ज़्यादा नहीं करूंगा, एक दो ही गिने चुने LOQ जो अच्छे वाले हैं वही मैं आपको सजेस्ट करूंगा। देखिए hundred percent S R G B इसके अंदर आपको मिल जाएगी, पंद्रह पॉइंट छः inch display, one forty four hertz, तीन सौ nits brightness and i five twelve four fifty H X processor मिलेगा, जो कि ओवरक्लॉकेबल प्रोसेसर है। Four P plus four E cores हैं इसके प्रोसेसर के अंदर, तगड़ी परफॉर्मेंस निकालेगा। R T X thirty fifty भी ग्राफिक कार्ड है इसके अंदर, सिक्स जी बी वी रैम वाला, ninety five watt T G P है, तो टी जी पी भी अच्छी है एंड सिक्स जी बी की वी रैम भी है। सिक्सटीन जी बी रैम पहले से इसके अंदर आपको मिल जाती है फोर्टी एट हंड्रेड मेगा हर्ट्स वाली, जो कि D D R five latest RAM है, five hundred twelve G B S S D है, सिक्सटी वाट आवर की बैटरी है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ट्वेंटी वन भी इसके अंदर आपको मिलता है। फिर नेक्स्ट लैपटॉप मैंने जो सेलेक्ट किया है वो है nitro V. Nitro V अभी आपने देखा होगा प्राइस वगैरह काफ़ी अप चले गए थे, नहीं मिल रहे थे, बट फिलहाल ये जो nitro V है इसे आप प्लान कर सकते हो। ये फोर्टी फिफ्टी के साथ नहीं है, फोर्टी फिफ्टी के साथ जो है वो महंगा चल रहा है, थर्टी फिफ्टी वाला है ये। तो इसको आप जानो पंद्रह पॉइंट छः inch display, one forty four hertz, full H D, forty five percent N T S C And i five thirteen four twenty H processor, eight core वाला four P plus four E and R T X thirty fifty, छः जी बी वाला ये 3050 है, ये याद रखना। 65 वाट इसकी टी जी पी है और टी जी पी लो है। अभी इसके बारे में मैं आपको और क्लैरिफाई करूंगा कि ये किन के लिए है लैपटॉप। सिक्सटीन जी बी रैम है, D D R five fifty two hundred megahertz वाली फास्ट रैम है, five hundred twelve G B S S D है, gen four fifty seven watt hour की बैटरी है। देखो एक हल्का फुल्का ड्रॉबैक अगर मैं बोलूँ आपको, आर टी एक्स 3050 इसके अंदर छः जी बी वाला ज़रूर है, बट वो 65 वाट की टी जी पी है, तो यही जो है हल्का सा ड्रॉबैक है इस लैपटॉप का। अगर इसे आप इग्नोर करो तो आप परचेस कर सकते हो। वैसे आप इसको सेकंड प्रायोरिटी देना, फर्स्ट प्रायोरिटी मत देना। लैपटॉप सही दिख रहा था, प्रॉमिसिंग दिख रहा था, इसलिए मैंने इस लिस्ट में डाल दिया है, ठीक है। आप दूसरे जैसे टफ मैंने आपको बताए और भी अल्टरनेटिव्स आ रहे हैं, आप उनको प्लान कर सकते हैं। ये जो है पता नहीं ये सर ने क्यों किया ऐसा, इसकी टी जी पी लो क्यों कर दी। अगर ये लोग 95 वाट या 90 वाट टी जी पी दे देते तो मज़ा आ जाता इसके अंदर। फिर जो लैपटॉप मैंने सेलेक्ट किया है वो अगेन LOQ है और ये 4050 वाला LOQ है। इसके बारे में आप समझो, पंद्रह छः डिस्प्ले, एग्जैक्टली सेम डिस्प्ले जो मैंने अभी आपको बताया था, बट डिस्प्ले सेम है, नेट सेम है, लेकिन कलर एक्यूरेसी सेम नहीं है। वो 45% एन टी एस सी है, 100% एस आर जी बी नहीं है, ध्यान रखना। और nitro V के अंदर भी जो आपका 4050 आता है उसके अंदर भी 100 एस आर जी बी नहीं होती है। I five twelve four fifty H processor है इसके अंदर, एट कोर वाला, four P plus four E, R T X forty fifty इसके अंदर आपको मिलता है, छः जी बी वाला, 95 वाट इसकी टी जी पी है जो कि बढ़िया है एकदम। सिक्सटीन जी बी रैम है, D D R five latest, forty eight hundred megahertz, five hundred twelve G B S S D, sixty watt hour की बैटरी, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 21। ये भी बढ़िया है ऑप्शन, अगर आप चाहो तो चूज़ करना। और जो लोग भी लैपटॉप के ख़राब होने से परेशान हैं या उनको ये लग रहा है कि लैपटॉप ख़राब हो जाएगा हमारा, प्लीज़ एक्सटेंडेड वारंटी ज़रूर लीजिए। डिपेंड करता है क्या ऑफर चल रहा है, 499, 999 इस तरह के प्राइस रेंज में आपको जो है 3 साल की एक्सटेंडेड वारंटी आराम से मिल जाएगी। और अगर सपोज़ करिए 1999 में मिल रही है तब भी आपको लेनी चाहिए, क्योंकि ये लैपटॉप के इंश्योरेंस की तरह है। सपोज़ करिए किसी भी कंडीशन में आपका लैपटॉप ख़राब होता है तो आपको अपनी जेब से पैसे नहीं लगाने हैं 3 साल तक, ठीक है। 3 साल तक आपको मन की शांति मिलेगी, एक्सटेंडेड वारंटी के साथ मज़े में रहोगे। और विद इन 15 डेज ही आप वारंटी को एक्सटेंड कर सकते हैं, इतना ध्यान रखना। आप 15 दिन के बाद ट्राई करोगे नहीं होगी। जो है लैपटॉप जिस दिन परचेज किया है, जो डिलीव जो बिलिंग डेट है आपके लैपटॉप पर, उसके अकॉर्डिंग जो है 15 डेज के अंदर अंदर आपकी जो वारंटी है वो एक्सटेंड आपको करवा लेनी है किसी भी हाल में। तो वारंटी एक्सटेंशन की जो फीस है वो आप लैपटॉप के प्राइस में जोड़ के चलें, उसी के अकॉर्डिंग लैपटॉप प्लान करें। मतलब लैपटॉप खरीदने के बाद ये ना करें कि भाई वारंटी एक्सटेंड करने के लिए आपके पास पैसे नहीं बचे या फिर आप करवाओ नहीं उस वजह से, तो फिर आप फिर परेशानी में पड़ोगे। और ये सारे ही ब्रांड्स के लैपटॉप के लिए है, किसी भी ब्रांड का लैपटॉप आप परचेस करें, वारंटी ज़रूर एक्सटेंड करें। फिर मैंने जो लैपटॉप सेलेक्ट किया है इसका प्राइस है सतहत्तर हज़ार रुपये। ये जो लैपटॉप है टफ एफ वन फाइव और बढ़िया परफॉर्मेंस बहुत तगड़ी निकाल के देगा ये। अगर आपको फोर के वीडियो एडिटिंग करनी है, मक्खन की तरह करवा देगा ये। पंद्रह पॉइंट छः इंच का display, full H D, one forty four hertz, ढाई सौ nit, i seven twelve seven hundred H processor है, twelve seven hundred H, fourteen core वाला प्रोसेसर है ये, सिक्स पी कोर्स हैं, एट ई कोर्स हैं, आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी है इसके अंदर, फोर जी बी वाला ही है, नाइन्टी फाइव वाट इसकी टी जी पी है। ये उन लोगों के लिए है रिकमेंडेड लैपटॉप जिन लोगों को हैवी सी पी यू परफॉर्मेंस वाला लैपटॉप चाहिए, दबा के वीडियो एडिटिंग करनी है या फिर हैवी हैवी सॉफ्टवेयर चलाने हैं जो ज़्यादा प्रोसेसर हॉगिंग होते हैं, तो उनके लिए आपको ये लैपटॉप परचेस करना चाहिए। Sixteen G B RAM, D D R four, thirty two hundred megahertz, five hundred twelve G B S S D, ninety watt hour की बैटरी। ASUS TUF सीरीज़ की ये बात बहुत अच्छी लगती है मुझे कि ये लोग नाइन्टी वाट आवर की बड़ी बड़ी बैटरियाँ देते हैं अपने लैपटॉप के अंदर, जिससे बैटरी बैकअप आपका बैलेंस हो जाता है, तीन चार घंटे का निकल पाता है। फिर जो लैपटॉप मैंने सेलेक्ट किया है वो nitro V ही है और ये फोर्टी फिफ्टी वाला है। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में आपको बताऊंगा नहीं क्योंकि पहले से सबको पता है। इसका रिव्यू देखना है आप, आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप हमारे चैनल पे इसका रिव्यू भी देख सकते हैं। एक चीज़ समझने वाली ये मैं है इस लैपटॉप के अंदर, देखिए सोलह जीबी रैम पहले से मिल रही है, fifty two hundred megahertz, R T X forty fifty six G B पचहत्तर वाट वाला है। इसके अंदर बहुत से लोग ये कहेंगे ये नाइन्टी फाइव वाट के बराबर नहीं करेगा और हमें नाइन्टी फाइव वाट के साथ ही लैपटॉप परचेस करना चाहिए। तो देखो एक बात समझने वाली यहाँ पर ये है कि नाइन्टी फाइव वाट वाला भले ही आप लैपटॉप परचेस कर लो, अगर उसका थर्मल सिस्टम अच्छा नहीं है तो फिर वो जो आपका जीपीयू है वो बढ़िया काम करके नहीं देने वाला है, वो नाइन्टी फाइव वाट जैसी परफॉर्मेंस नहीं निकालेगा। और बहुत सारे जो जीपीयू हैं उनकी जो मैक्सिमम टीजीपी है वो एट्टी ही है, लेकिन पंद्रह वाट का उसके अंदर डायनेमिक बूस्ट आपको देखने को मिलता है, जो कि कुछ स्पेशल केसेस में ही होता है, हर बार डायनेमिक बूस्ट नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली आप इतना समझो लगभग लगभग ये लैपटॉप सेम परफॉर्मेंस ही निकालेंगे, क्योंकि nitro V का थर्मल काफ़ी अच्छा है और इसके अंदर जो टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है कि जीपीयू को ज़्यादा पावर चाहिए तो जीपीयू को मिल जाएगी, सीपीयू को ज़्यादा चाहिए तो सीपीयू को मिल जाएगी गेमिंग के टाइम पे, तो उसकी वजह से जो है और बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज्ड है लैपटॉप और बेटर परफॉर्मेंस निकालता है कॉम्पिटिशन से। तो ये बात आप याद रखना, सिर्फ टीजीबी के चक्कर में मत पड़ो। फिर जो लैपटॉप मैंने इक्यावन थाउजेंड में सेलेक्ट किया है, ये जो लैपटॉप है विक्टस है और 15.6 inch full H D one forty four hertz forty five percent N T S C, i five thirteen four twenty H processor, आठ कोर वाला, four P plus four E, R T X forty fifty, छः जी बी वाला है, पचहत्तर वाट वाला है। तो अल्टरनेटिव्स मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको LOQ नहीं लेना है तो आप इन लैपटॉप्स के लिए जा सकते हैं, क्योंकि कुछ लोग ब्रांड स्पेसिफिक प्रेफरेंस भी बनाते हैं, उनका कुछ किया नहीं जा सकता। कुछ को एचपी खरीदना वो एचपी ही खरीदेंगे, जिनको जिन जो मतलब मन में जो ब्रांड सोच के बैठे हैं ना वो वही खरीदना चाहते हैं, तो उस तरीके से भी आप इस लिस्ट को कंसीडर कर सकते हैं। Sixteen G B RAM, D D R four, five hundred twelve G B S S D, gen four S S D है, फास्ट एस एस डी है, सेवेंटी वाट आवर की बैटरी है, बैटरी बैकअप भी ठीक ठाक मिल जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस भी पहले से मिलता है आपको।
और नेक्स्ट लैपटॉप जो मैंने सेलेक्ट किया है वो टफ एफ वन फाइव ही है, जो अभी मैंने आपको बताया था। और इसके अंदर उसके अंदर डिफरेंस यही है कि ये one T B S S D के साथ आता है, वो पाँच सौ बारह G B S S D के साथ आता है। बाकी एग्जैक्टली लैपटॉप सेम है, बिल्कुल सेम है। सो गाइज यही थे वो सारे ऑप्शंस जो मुझे आपको बताने थे। अगर आपका इन लैपटॉप्स में से कोई भी लैपटॉप प्लान करने का मन बनता है, आप डिस्क्रिप्शन में सबके लिंक चेक कर सकते हैं, आप वहाँ से चेक करिए, लैपटॉप प्लान करिए, परचेस करिए, आपको कोई इनके अंदर दिक्कत नहीं आने वाली है। कोई प्रॉब्लम आने के केस में आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं, आप बोल सकते हैं कि मैंने आपके सजेशन पे लैपटॉप परचेज़ किया था, तो मेरे हैंड से जो हेल्प हो सकेगी आपकी वो मैं करने की ट्राई करूँगा। बट कंडीशन ये है कि आपको लिंक से परचेस करने का ट्राई करना है ताकि चैनल के लिए भी कुछ बेनिफिट आप तैयार कर सकते। इतना मैं आपको वादा कर सकता हूँ कि अगर आप मेरे सजेशन पे लैपटॉप परचेस करेंगे आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। दिक्कत आएगी भी तो हम हैं आपके लिए। अगर स्टिल आपकी कोई क्वेरी है नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, किसी भी लैपटॉप से रिलेटेड कुछ भी आपको जानना है आप नीचे कमेंट करिए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए फ्यूचर में आने वाले वीडियो के अपडेट्स के लिए। मैं मिलूंगा आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी बढ़िया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।